तो वहीं हरियाणा विधानसभा चुनाव में बीजेपी की धमाकेदार जीत के साथ लगातार तीसरी बार सरकार बनी। हालाँकि हरियाणा के चुनाव परिणाम से कांग्रेस खुश नहीं है, लेकिन इंडिया गठबंधन के कुछ सहयोगी जरूर गदगद नजर आएँगे। हरियाणा चुनाव के नतीजों का असर खासकर उत्तर प्रदेश में होने वाले 10 विधानसभा के उपचुनाव में जरूर देखने को मिलेगा। समाजवादी पार्टी ने उपचुनाव के लिए छह सीटों पर प्रत्याशियों के नामों का ऐलान कर दिया। सपा की पहली लिस्ट ऐसे वक्त में आई है जब एक दिन पहले ही कांग्रेस को हरियाणा में हार का सामना करना पड़ा है। जानकारों के मुताबिक कांग्रेस की हार से सबसे ज्यादा फायदा समाजवादी पार्टी और उसके मुखिया अखिलेश यादव को मिलेगा। हरियाणा चुनाव के नतीजों से यूपी के सियासी गलियों में हलचल तेज हो गई है। हरियाणा विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी ने कांग्रेस से पाँच सीटों की डिमांड की थी। इसके एवज में यूपी में होने वाले 10 विधानसभा सीटों के उपचुनाव में सीट शेयरिंग आसान रहती है, लेकिन कांग्रेस की तरफ से सपा की इस मांग पर कोई तवज्जो नहीं दी गई। नतीजा ये रहा कि अखिलेश यादव ने चुनाव से कदम पीछे खींच लिए और कहा कि बीजेपी को हराने के लिए वे कोई भी कुर्बानी दे सकते हैं। अब हरियाणा चुनाव परिणाम के बाद समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव की कुर्बानी की याद आने लगी है। ऐसा इसलिए क्योंकि कांग्रेस यूपी उपचुनाव में पार्टी को विस्तार देना चाहती है, लेकिन हरियाणा में आए नतीजों के बाद कांग्रेस को झटका लगा है। अब वह दबाव की पॉलिटिक्स कर ज्यादा सीटें मांगने की स्थिति में नहीं होगी। समाजवादी पार्टी यूपी में खुद को मजबूत मानती है, लिहाजा वह भी कांग्रेस को ज्यादा सीटें देने के मूड में नहीं थी। अब हरियाणा चुनाव के नतीजों से समाजवादी पार्टी गठबंधन के साथ ही कांग्रेस को दबाव में रखेगी और ज्यादा सीटों की मांग पर लगाम लगेगी।